हाँ जी प्यारे बच्चों, आज हम जो शुरू करेंगे हमारे पास हमारी क्लास ट्वेल्थ का जो इकोनॉमिक्स का पेपर हुआ है, ठीक है, उसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। इसके अंदर हम चारों ही कोड A B C और डी, ठीक है, चारों ही कोड को हम सॉल्व करेंगे हमारे पास, क्लियर। और इसके अंदर आपके पास किसी भी क्वेश्चंस के अंदर अगर आपको डाउट लगता है तो उसके बारे में आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। और सबसे पहले अगर आपने अभी तक मेरा YouTube channel VijayJakhal BansalMath को नहीं सब्सक्राइब किया है तो उसे जरूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। जैसे हमारे पास पहला क्वेश्चन है, मीन्स कौन सी अव्यवस्थित अर्थव्यवस्था का अध्ययन है? मांग का सिद्धांत। गिफेन वस्तु की स्थिति में मांग वक्र का ढलान होता है धनात्मक, पॉजिटिव मतलब, ठीक है। मैं हिंदी में ही पढ़ूंगा मेनली, इंग्लिश के अंदर आप साथ साथ देखते चले जाएंगे, ठीक है। और किसी भी क्वेश्चंस का अगर आपको डाउट होता है तो आप उसके बारे में मुझे बता देंगे। मैं क्योंकि इकोनॉमिक्स के बारे में जो नॉलेज नहीं है, मैं उनको दूसरे टीचर्स के साथ डिस्कस करके आपके पास बता दूंगा और गलत सही की जानकारी आपको आपके मैसेज के अंदर और डिस्क्रिप्शन के अंदर, ठीक है, मिल जाएगी आपके पास। केन्स की विचारधारा किसकी वकालत करती है? एक्चुअल में केन्स की जो विचारधारा है वो मिश्रित अर्थव्यवस्था, मिक्स इकोनॉमिक्स के बारे में बताती है, ठीक है। बट हमारी जो मुक्त अर्थव्यवस्था है फ्री इकोनॉमिक, वो भी आपके पास मिक्स्ड इकोनॉमिक्स का ही एक पार्ट होता है। तो उस कारण मुझे जो डाउट है वो उपरोक्त सभी ऑल ऑफ these पर भी है, ठीक है। बट एक्चुअल में जो उसका आंसर है वो मिक्स इकोनॉमिक्स ही होना चाहिए था आपके पास, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के अंदर थोड़ा सा डाउट रहेगा, मतलब कि नेक्स्ट यदि आपके पास आपको ऐसे ही किसी क्वेश्चन के अंदर डाउट पर क्रिएट होता है तो आप मुझे बता सकते हैं, मुझे मैसेज कर दीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको उसके बारे में जानकारी जरूर मिलेगी, ठीक है। आप कमेंट करने से पहले डिस्क्रिप्शन में भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि अगर किसी ने पहले कमेंट किया होगा उस क्वेश्चन के बारे में तो उसके बारे में मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर जरूर लिखा हो गया होगा। यदि सीमांत उपभोग प्रवृत्ति एमपीसी एक है तो गुना कितना होगा? अनंत, ठीक है, आपके पास, क्योंकि फॉर्मूले आपके पास। अच्छा, बहुत से क्वेश्चन आपस में एक दूसरे से बिल्कुल सेम मैच भी करते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक इन विच की स्थापना की गई थी 1935 के अंदर, ठीक है। इनमें से कौन सा प्रत्यक्ष कर है आपके पास? आयकर, इनकम टैक्स। सही समीकरण चुननी है आपको, एम आर बराबर में T R T Q, T R by Q आपके पास, डेल्टा मीन चेंज आपके पास रिप्रेजेंट करता है आपको ये। नेक्स्ट आपके पास एमसी वक्र एसी वक्र को उस स्थिति में काटता है जब एसी वक्र न्यूनतम होता है, means curve is minimum. Next, पूर्ण प्रतियोगिता में फर्म के संतुलन की स्थिति होती है एमसी बराबर में एमआर। निम्न में से दोहरी गणना की समस्या कौन सी विधि में होती है? ठीक है, उत्पाद विधि में, मतलब प्रोडक्ट मेथड के अंदर आपके पास। नेक्स्ट आपके पास निम्न में से कौन सी गैर कर प्राप्ति है? ठीक है, उपहार और ग्रांट हमारे पास। भुगतान संतुलन हमेशा होता है संतुलित आपके पास, ठीक है, मींस बैलेंस्ड हम कह सकते हैं। नेक्स्ट आपके पास कुछ खाली स्थान है। अर्थशास्त्र एक डैश है, सामाजिक सोशल विज्ञान साइंस। तटस्थता वक्र मूल बिंदु की हो डैश, उन्नतोदर मींस कन्वेक्स बनाता है। मांग वक्र के मध्य बिंदु पर मांग की कीमत लोच डैश होगी, ठीक है, आपके पास यूनिटरी मतलब इकाई होगी।
पैमाने के प्रतिफल एक डैश धारणा है, दीर्घकालीन मीन्स लॉन्ग रन। नेक्स्ट आपके पास औसत लागत वक्र डैश होता है, ठीक है, यू आकार के अंदर आपके पास औसत आय प्रति इकाई उत्पादन की डैश होती है, ठीक है, कीमत आपके पास सामान्य लाभ की अवस्था में डैश टी आर और टी सी दोनों आपस में बराबर होते हैं आपके पास, ठीक है। डैश की पूर्ति बेलोचदार होती है, इनमें से बताना है दूध और कपड़े में से कपड़े की आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट कीमत विभेद डैश बाजार की संभव है आपके पास एकाधिकार। विषम महामंदी का वर्ष डैश था आपके पास उन्नीस सौ उनतीस आपके पास। नेक्स्ट बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद बराबर में बाजार कीमत पर शुद्ध घरेलू उत्पाद प्लस इन दोनों में से किसका आपके पास बनेगा, घिसावट व्यय मीन्स डेप्रिसिएशन आपके पास हम कह सकते हैं, ठीक है। आपके पास नेक्स्ट देखेंगे अर्थव्यवस्था में वस्तुओं के बदले वस्तुओं का विनिमय होता है वस्तु विनिमय से। भारत में एक रुपये के नोट डैश द्वारा जारी किया जाता है केंद्रीय सरकार द्वारा, ठीक है, आपके पास गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। या जब एएस और एडी बराबर हों तब अर्थव्यवस्था में वस्तु और सेवाओं की पूर्ति की प्रवृत्ति उनकी मांग से डैश होगी, अधिक होगी, ठीक है। डैश एक अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है, सीमा शुल्क आपके पास, ठीक है, एक्साइज ड्यूटी। जब निर्यात का मूल्य आयात के मूल्य से अधिक होता है तब व्यापार संतुलन डैश होगा, अनुकूल होगा, ठीक है। सही और गलत के बारे में बताने। पूर्ति स्टॉक से अधिक हो सकती है, supply can exceed stocks, false, ठीक है। आपके पास तटस्थता वक्र का पर उपयोगिता समान रहती है, ट्रू आपके पास। एंड नेक्स्ट आपके पास सरकारी बजट सरकार के आय और व्यय का अनुमानित आकलन बताता है, ट्रू। गुणक का मूल्यन one by one minus MPS, MPS नहीं एमसी होता है, ठीक है आपके पास, सो गलत हो गया। वृद्धावस्था पेंशन राष्ट्रीय आय में शामिल होती है, गलत। व्यापार शेष तथा भुगतान शेष में अंतर पाया जाता है, सही, ठीक है। बैंक दर वह दर है जो बैंक सरकार को ऋण पर देती है, गलत, ठीक है। व्यवस्थित अर्थव्यवस्था और समष्टि अर्थव्यवस्था में कोई संबंध नहीं है, गलत। बजट रेखा को सम उत्पाद रेखा भी कहते हैं, गलत, ठीक है। घटते प्रतिफल का नियम कृषि पर लागू नहीं होता है, गलत। एकाधिकार में फर्म तथा उद्योग का अंतर समाप्त हो जाता है, सही। सेवा कर एक अप्रत्यक्ष कर है, ठीक है, सही आपके पास, क्लियर। इसके बाद देखेंगे हमारे पास हमारा नेक्स्ट सेट, सेट बी के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। सेट बी के अंदर के क्वेश्चंस के अंदर हमें क्या कह रहा है वो देखेंगे। आप बहुत से क्वेश्चंस के बारे में देखेंगे कि वो बिल्कुल सेम क्वेश्चंस आपके पास मिलेंगे, ठीक है। काफी क्वेश्चंस आपको। अर्थशास्त्र के सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स के लेखक कौन है? मार्शल। कीमत सिद्धांत का दूसरा नाम क्या है? व्यवस्थित अर्थव्यवस्था, ठीक है। आपके पास नेक्स्ट, मांग का सिद्धांत लागू होता है, ठीक है, मांग का सिद्धांत किस पर लागू होता है आपके पास? सामान्य वस्तुओं पर। मांग की लोच क्या होगी? जब मांग वक्र वाई अक्ष के समानांतर होगा, ठीक है, वाई अक्ष के समानांतर होगा तो शून्य मतलब when demand curve is parallel to the Y axis, O Y axis, then the price elasticity of demand is आपके पास क्या होगी? जीरो, ठीक है। जब औसत उत्पादन बढ़ता है तब सीमांत उत्पादन औसत उत्पादन से अधिक होता है। जब एक प्रतियोगी वस्तु की कीमत गिरती है तब इसकी पूर्ति घटती है, ठीक है। निम्नलिखित परिस्थितियों में किसमें एम आर ऋणात्मक हो सकती है? जब ए आर घट रही हो आपके पास, ठीक है। विश्व महामंदी का वर्ष कौन सा था? उन्नीस सौ उनतीस। ये आप देख सकते हैं, ये एक कोड के अंदर भी क्वेश्चन आया हुआ था, बिल्कुल सेम आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास बाजार कीमत और साइन साधन कीमत की धारणा के मुख्य मध्य मुख्य अंतर क्या है? शुद्ध अप्रत्यक्ष कर आपके पास। एक व्यापारी बैंक वह वह बैंक है जो जो दीर्घकालीन ऋण देता है, शाख का निर्माण करता है, अल्पकालीन ऋण देता है, मीन्स उपरोक्त सभी। अतिपूर्ण रोजगार संतुलन की अवस्था में क्या होता है? कीमतें बढ़ती हैं, वस्तु और सेवाओं के प्रवाह में कोई वृद्धि नहीं होती, कुल मांग आवश्यक पूर्ण रोजगार से अधिक होती है, मीन्स उपरोक्त सभी आपके पास हम कह सकते हैं एक प्रकार से, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास एमपीसी ए को, ये क्वेश्चन भी आपके पास एक कोड में आया हुआ था, तो क्या हो जाएगी? अनंत हो जाएगी आपके पास, इंफिनिटी, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास प्रगतिशील कराधान का उद्देश्य क्या है? त्याग का समान वितरण करना, equitable distribution of the sacrifice आपके पास। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसको व्यापार संतुलन में शामिल नहीं किया जा सकता? इनमें से किसी को भी नहीं। सेवाओं का आयात निर्यात, किसी देशों का मध्य लाभांश और ब्याज का भुगतान, सेनानियों द्वारा सैलानियों द्वारा किया गया खर्च, उपरोक्त सभी आपके पास, ठीक है। इन सभी को शामिल नहीं किया जा सकता आपके पास, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके पास खाली स्थान के रूप में आए हुए हैं। यदि पेट्रोल की कीमत बढ़ जाए तो कारों की मांग में क्या होगी? कारों की मांग संकुचन रहेगी, कॉन्ट्रैक्ट रहेगी आपके पास। यदि कीमत में परिवर्तन होने से कुल व्यय में कोई परिवर्तन ना हो तो मांग डैश लोचदार होती है, इकाई आपके पास यूनिटरी, ठीक है। ये भी आपके पास एक कोड के अंदर क्वेश्चन आया हुआ था आपका। एंड नेक्स्ट देखेंगे आपके पास क्वेश्चन नंबर सतारह, ठीक है। आप देख सकते हैं तीन चार क्वेश्चन, पांच छह तक क्वेश्चन आपके पास एक एक नंबर के अंदर बिल्कुल सेम आए हुए हैं। बंदी लागत और परिवर्तनशील लागत के मध्य डैश में अंतर पाया जाता है अल्पकाल के अंदर आपके पास। कीमत विभेद में डैश संबंध है एकाधिकार, ठीक है। बेरोजगारी की समस्या समासिष्ट समाजिष्ट अर्थशास्त्र का उदाहरण है, ठीक है। दोहरी गणना से बचने के लिए अंतिम वस्तुओं के मूल्य की गणना की जाती है। मुद्रा की विशेष मुख्य विशेषता, ठीक है, तरलता होती है। जमा स्वीकार करना व्यापारिक बैंकों का प्राथमिक कार्य है। रोजगार के पारंपरिक सिद्धांत के अनुसार, ठीक है, पूर्ण रोजगार संतुलन एक सामान्य व्यवस्था है।
गुणांक का मूल्य एक बटा में एक one minus P M P C होता है, ठीक है। ये भी आपके पास क्वेश्चन आया हुआ था एक कोड के अंदर आपके पास, ठीक है। वहाँ आपको इन्होंने देकर सही गलत में पूछा था और क्वेश्चन तो इस पर दिया ही गया है, ठीक है। कुल खर्च आपके पास कुल प्राप्तियों से अधिक होते हैं, ठीक है, बराबर में घाटे का बजट आपके पास अगर ऐसा हो तो व्यापार संतुलन में केवल डैश मध्य शामिल है, दृश्य मध्य शामिल है, ठीक है। स्थापन वस्तु की कीमत में वृद्धि मांग में वृद्धि के कारण होती है, सही सही गलत बताने हमें। जब मांग पूर्णतः लोचदार होती है तो लोच का मुख्य गुणांक, लोच का गुणांक शून्य होता है आपके पास, ठीक है। Coefficient electricity zero when the गलत आपके पास। अल्पकाल में उत्पादक को हानि नहीं हो सकती, गलत। पूर्ण प्रतिरूप बाजार में विक्रय लागतें पाई जाती हैं, गलत आपके पास। व्यवस्थित अर्थशास्त्र समष्टि अर्थशास्त्र में कोई संबंध नहीं है, गलत। प्रयोज्य आय को बचत या निवेश में बांटा जाता है, सही। लगन लगान ब्याज तथा लाभ के योग को परिचालन अधिशेष कहते हैं, सही आपके पास, ठीक है। एंड नेक्स्ट आपके पास देखेंगे, आर्थिक स्थिरता की प्राप्ति सरकारी बजट का उद्देश्य है, सही। कर एक कानूनी भुगतान है, सही। व्यापार संतुलन तब अनुकूल होता है जब निर्यातें आयातों से अधिक होती हैं, सही। आयकर एक प्रत्यक्ष कर है, सही, ठीक है। गुणक निवेश में होने वाले परिवर्तनों के फलस्वरूप आय में होने वाले परिवर्तन का अनुपात है, सही। कुल मांग तथा कुल पूर्ति की समानता की व्यवस्था में भी बेरोजगारी संभव है, सही, ठीक है। भारत में केंद्रीय बैंक रिजर्व, भारतीय रिजर्व, भारत में केंद्रीय बैंक भारतीय रिजर्व बैंक है, सही। आपके पास रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही भारत का सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे हमारे पास हमारा नेक्स्ट कोड सी हमारा, ठीक है। इसके अंदर हमें क्या कह रहा है करने के लिए वो देखते हैं। आपके पास पहला क्वेश्चन, ठीक है, अर्थशास्त्र की हमारे पास भौतिक कल्याण संबंधी परिभाषा किसने दी थी, ठीक है, आपके बारे में उसमें बताना है डॉक्टर मार्शल ने, ठीक है। उपभोक्ता संतुलन की अवस्था में होता है जब वह प्राप्त करता है अधिकतम संतुष्टि, ठीक है। मांग वक्र का ढलान हमेशा ऋणात्मक होता है, ठीक है। जब मांग वक्र ओ एक्स अक्ष के समानांतर होता है, मांग की लोच क्या होती है, अनंत, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ए और पी दोनों ही सही हैं। टीपी बराबर में एपी गुना में एल या एपी बराबर में कहें टीपी बटा में एल, ठीक है, तो ये दोनों ही सही हैं आपके पास। जब उत्पादन का स्तर शून्य है तो कुल परिवर्तनशील लागत टीबीसी होगी शून्य आपके पास। पूर्ण प्रतियोगिता की अवस्था में डैश फर्म होती है कीमत लेने वाली, ठीक है, और एकाधिकार के अंतर्गत औसत आय वक्र नीचे की तरफ झुकी होती है, ठीक है। Means under monopoly average revenue curve is, ठीक है, आपके पास डाउनवर्ड स्लोपिंग आपके पास होती है, नीचे की तरफ झुकी हुई, ठीक है।
उसी के बेस पर आगे देखिए हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ हमारा सी कोड का। निम्न में से कौन सी समष्टि चर है? राष्ट्रीय आय, दोहरी गणना के फलस्वरूप राष्ट्रीय आय का, ठीक है, अत्यधिक अनुमान लग, लग जाता है। नेक्स्ट आपके पास निम्न में किसको अंतिम भोग व्यय में शामिल नहीं किया जाता? ठीक है, निर्माण पर व्यय आपके पास मीन्स एक्सपेंडिचर ऑन कंस्ट्रक्शंस को, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे हमारे पास निम्न में से मुद्रा के प्राथमिक कार्य कौन से हैं? ठीक है, विनिमय का माध्यम और मूल्य की इकाई means medium of exchange and unit of value means both A and B, आपके पास ये दोनों होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम क्वेश्चन नंबर तेरह, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? 1935 के अंदर। ये आप देख सकते हैं कि हमारे पास ए सेट में भी था क्वेश्चन ये सेम आपके पास, ठीक है। भुगतान शेष में असंतुलन की अवस्था में क्या होता है? भुगतान संतुलन अधिक्य में होता है, भुगतान संतुलन घाटे में होता है आपके पास, ठीक है। ए और बी दोनों आपके पास, क्लियर। एंड नेक्स्ट देखेंगे आपके पास क्वेश्चन हमारा। एंड नेक्स्ट आपके पास आगे खाली स्थान दे रहा है आपको। जब कीमत के बढ़ने पर पूर्ति बढ़ जाती है तो इसे डैश कहते हैं, पूर्ति में विस्तार। जब कीमत के घटने से कुल व्यय डैश है तो मांग इकाई अधिक लोचदार होती है आपके पास, ठीक है। जब बढ़ती है कुल व्यय बढ़ता है आपके पास, ठीक है। एक तटस्था वक्र मूल बिंदु की ओर डैश होता है आपके पास, नतोदर कन्वेक्स शेप बनाएगा। परिवर्तनशील अनुपात का नियम डैश होता है, अल्पकाल मीन शॉर्ट रन होता है आपके पास, ठीक है। एंड नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन हमारे पास, आगे देखेंगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर उन्नीस के अंदर, ठीक है। इसके खाली स्थान में क्या दे रहे हैं आपको, और भूमि बीमा प्रबंध आदि पर किए गए खर्च को डैश कहते हैं, ठीक है। स्थिर लागत, विश्व महामंदी का वर्ष उन्नीस सौ उनतीस, ये क्वेश्चन आप देख सकते हैं तीनों ही कोड में आया हुआ था। छात्रवृत्ति डैश आया है, हस्ताक्षरण ट्रांसफर आपके पास, मुद्रा में डैश शामिल होते हैं, ठीक है। करेंसी और बैंक जमा आपके पास, साख गुणक आपके पास क्या होता है, demand deposit upon cash deposit means मांग जमा बदला में नकद जमा आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास केन्स के रोजगार सिद्धांत के अनुसार एक सामान्य अवस्था है, ठीक है। अपूर्ण रोजगार संतुलन means less than full employment आपके पास, कुल खर्च कुल प्राप्तियां उधार के अतिरिक्त, ठीक है, आपके बराबर में राजकीय कोष, राजकीय कोष, राजकोष के घाटा हो जाता है। भुगतान शेष के दो मूल खाते, ठीक है, चालू खाता और पूंजी खाता आपके पास ये हो जाएगा, means current account and the capital account आपके पास। And next question number twenty seven, सही गलत बताने हैं हमें आगे लास्ट फोर्टीन क्वेश्चंस के अंदर, ठीक है। अर्थशास्त्र में मांग और तथा अवस्था शब्दों का प्रयोग एक दूसरे के स्थान पर किया जाता है, गलत, ठीक है। दूध की मांग बेलोचदार होती है, गलत। आंतरिक बचतें तब प्राप्त होती हैं जब संपूर्ण उद्योग का विस्तार होता है।
गलत आपके पास, दूध वाला क्वेश्चन भी आपके पास पिछले पेपर में था, एक कोड के अंदर। औसत लागत वक्र यू आकार का होता है आपके पास सही। पूर्ण प्रतियोगिता वक्र में वस्तुएँ समरूप होती हैं सही, ठीक है। एकाधिकार प्रतियोगिता में फर्मों के उद्योग में प्रविष्ट होने तथा उद्योग छोड़ने की स्वतंत्रता नहीं होती है, गलत आपके पास। पूंजी पर ब्याज एक प्रवाह है, सही। वृद्धावस्था पेंशन राष्ट्रीय में शामिल होती है, गलत, ये क्वेश्चन भी आपके पास था। मुद्रा विनिमय के माध्यम से के रूप में कार्य करता है, सही आपके पास, ठीक है। एंड नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखेंगे हमारे पास, ठीक है, सही गलत के अंदर। इसमें क्या कह रहा है आपको, सीमांत बचत प्रवृत्ति एमपीएस, सीमांत उपभोग प्रवृत्ति एमपीसी का योग हमेशा एक होता है आपके पास, सही। सेवा एक अप्रत्यक्ष कर नहीं है आपके पास, ठीक है, गलत। भुगतान शेष व्यापार शेष में से विस्तृत धारणा है, सही आपके पास, सॉरी ये गलत है, सेवा एक अप्रत्यक्ष कर नहीं है, गलत। भारत में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा सिक्के जारी किए जाते हैं, गलत, ठीक है। सकल घरेलू उत्पाद में पूंजीगत लाभ तथा छात्रवृत्ति शामिल होती है, गलत आपके पास, ठीक है, ओके। इसके बाद देखेंगे हमारे पास हमारा लास्ट कोड, ठीक है, कोड डी। इसके अंदर हमें क्या दे रहा है देख सकते हैं आप हमारे पास, ठीक है। कोड डी के अंदर आपके पास इसी तरह से आपको क्वेश्चन दिए गए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा चर विशिष्ट अर्थशास्त्र का उदाहरण है? फर्म का उत्पादन आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट, कार तथा पेट्रोल की मांग कहलाती है आपके पास, ठीक है। पूरक आपकी, जब मांग में प्रतिशत परिवर्तन कीमत में प्रतिशत परिवर्तन से अधिक होता है तो मांग क्या होती है आपके पास, लोचदार होगी आपकी, ठीक है। एंड नेक्स्ट, तटस्थता वक्र मूल बिंदु की ओर होता है, कन्वेक्स, ये क्वेश्चन भी आपके पास थे, ठीक है, पिछले कोड के अंदर। जब सीमांत उत्पादन शून्य होता है तो कुल उत्पादन डैश होता है, मैक्सिमम मतलब अधिकतम आपके पास। सही समीकरण चुननी है आपको, इसमें से क्या होगा, ये क्वेश्चन भी आपके पास था। एम आर बराबर में T R by T by Q, delta आपके पास उसके अंदर हुए बदलाव के बारे में, चेंज के बारे में बताता है। पूर्ण प्रतियोगिता में फर्म के संतुलन की स्थिति होती है जब एम आर और एम सी बराबर हो आपके पास, ये भी आपके पास दूसरे कोड में क्वेश्चंस हैं, ठीक है। बाकी एबीसी में कहीं आया हुआ क्वेश्चन ये। पूर्ति वक्र होता है हमेशा दाईं ओर ऊपर की ओर झुका हुआ आपके पास, ठीक है। निम्न में से कौन सा समष्ट तत्व नहीं है आपके पास, उपभोक्ता संतुलन आपका, ठीक है। एंड नेक्स्ट देखेंगे आपके पास क्वेश्चंस, निम्न में से कौन सी विधि राष्ट्रीय आय को मापने की नहीं है, आयात निर्यात विधि, ठीक है। केन्स की विचारधारा किसकी वकालत करती है, ये आपके पास एक कोड में भी आया हुआ था, मैंने आपको उसमें बताया था कि मिश्रित आपके पास दिया गया है लेकिन मुक्त आपके पास इसका पार्ट है, तो ये इस आंसर ए भी हो सकता है और डी भी हो सकता है इसका, क्योंकि ये दोनों ऑप्शन के कारण मैं ये भी मानकर चल रहा हूं आपके पास, ठीक है ना, कि अर्थव्यवस्था पर सरकारी नियंत्रण की ये भी उसका एक पार्ट हो सकता है, ठीक है। तो लेकिन ज्यादातर चांस आपके पास ए के रहेंगे और चांसेस आपके पास डी के भी बन सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट आपके पास यदि सीमांत उपभोग प्रवृत्ति एक है तो गुणक होगा अनंत, ये क्वेश्चन भी आपके पास था। प्रगतिशील कर का उद्देश्य होता है आपके पास त्याग का समान बंटवारा, ये भी आपके पास दूसरे कोड में क्वेश्चन है। व्यापार शेष है वस्तुओं के आयात और निर्यात में अंतर आपके पास, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास ब्लैंक्स, पेप्सी तथा कोक डैश वस्तुओं के उदाहरण है आपके पास। स्थापन मीन सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, एक की जगह हम दूसरे को पी सकते हैं अगर एक की कीमत बढ़ती है, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास कीमत में परिवर्तन होने पर वस्तु की मांग में परिवर्तन ना हो तो मांग को डैश कहते हैं, पूर्णतया बेलोचदार। डैश केवल दीर्घकाल में ही लागू होता है। पैमाने के प्रतिफल आपके पास। विक्रय लागतें प्रतियोगिता में अधिक महत्वपूर्ण है, एकाधिकारी, ठीक है। समष्टि अर्थशास्त्र डैश अर्थव्यवस्था से संबंधित है, संपूर्ण, ठीक है। आपके पास नेक्स्ट बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद, शुद्ध घरेलू उत्पाद और गिसावट दोनों का योग के बराबर होता है आपके पास, ठीक है। मूल्य का माप मुद्रा का डैश कार्य है, प्राथमिक कार्य आपके पास। भारत में एक रुपये का नोट डैश द्वारा जारी किया जाता है, केंद्र सरकार द्वारा, ठीक है। यदि ए एस ए डी से बड़ी हो तो अर्थव्यवस्था में वस्तुओं और सेवाओं की मांग पूर्ति उनकी मांग से डैश होगी, अधिक होगी आपके पास, ठीक है। एंड नेक्स्ट आपके पास यदि एमपीसी 0.8 हो तो गुना कितना होगा, पांच आपके पास। वन माइनस एमपीसी की आपने one by one minus zero point eight, zero point two, zero point two को आप वन को one by ten, two by ten कर सकते हैं, two by ten means one by five हो गया, पलट दिया हमने तो फाइव बन जाती है आपकी वैल्यू, ठीक है। एक कर का कराघात और करापात एक ही व्यक्ति पर पड़े तो उसे क्या कहते हैं, प्रत्यक्ष कर कहते हैं। जब निर्यात मूल्य से अधिक मूल्य कम होता है तो व्यापार शेष डैश होगा, ठीक है, अनुकूल होगा आपके पास। सही गलत बताने हैं आपको। <clears throat> मांग का नियम सार्वभौमिक होता है परंतु यह भी कुछ अवस्थाओं में लागू नहीं होता, ठीक है। सही आपके पास। बजट रेखा को समुत्पाद रेखा भी कहते हैं, गलत। पूर्ति तथा स्टॉक में कोई परिवर्तन नहीं होता, गलत, ठीक है। औसत आय वक्र मांग वक्र भी कहलाता है, सही आपका। जिन वस्तुओं के विभिन्न उपयोग होते हैं उनकी मांग लोचदार होती है, सही। साधन लागत पर जीडीपी, साधन लागत पर एनडीपी माइनस घिसावट व्यय आपके पास होगा, ठीक है। ये गलत आपके पास, क्योंकि आपके पास इसमें आपको अगर याद होगा ये इन दोनों के इस तरफ के जोड़ के योग के बराबर बनेगा, मीन्स एनडीपी यहाँ आएगा, जीडीपी आपके पास यहाँ आएगा आपके पास, ठीक है, तब आपके पास ये सही हो जाता। नेक्स्ट, मुद्रा में केवल करेंसी नोट शामिल किए जाते हैं, गलत आपके पास। परंपरावादी रोजगार सिद्धांत के अनुसार बचत आय का फलन है आपके पास, गलत आपका। केन्ज का गुणांक निवेश गुणक के नाम से भी जाना जाता है, सही। कर एक अनिवार्य भुगतान नहीं है, गलत आपके पास, ठीक है, कर एक अनिवार्य भुगतान है। व्यापार शेष तथा भुगतान शेष में अंतर पाया जाता है, ठीक है, सही आपका। एक खुली अर्थव्यवस्था में एडी बराबर में C plus I plus G plus X minus M होता है, ये समीकरण बिल्कुल सही है आपकी, ठीक है। और नेक्स्ट, बजट सरकार के एक वित्तीय वर्ष की वास्तविक प्राप्तियों तथा खर्चों का कथन है, ठीक है, एस्टिमेटेड कथन है, मींस आपके पास एक प्रकार से हम कह सकते हैं।
ठीक है? सो उस कारण ये क्या हो जाएगा आपका? गलत हो जाएगा, क्योंकि एक एस्टिमेटेड कथन है आपका ये। गवर्नमेंट एक अंदाज़ा लगाती है अगले आने वाले पूरे एक साल के लिए कि हमें ये प्राप्तियाँ होगी और हम ये खर्चे करेंगे। पूंजीगत लाभ को राष्ट्रीय में शामिल नहीं किया जाता है, सही आपके पास। Clear? Okay, thank you friends, thank you students. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों मित्रों से जरूर शेयर करें और किसी भी क्वेश्चंस की प्रॉब्लम के लिए मुझे मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। और अगर उस चीज़ के बारे में आपको डिस्क्रिप्शन में भी सही गलत के बारे में जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। और अगर आपने अभी तक मेरा YouTube channel VijayJakhal BansalMath को नहीं सब्सक्राइब किया तो उसे जरूर सब्सक्राइब करें, इसे अपने दोस्तों मित्रों से जरूर शेयर करें। Okay, thank you friends, thank you students.